आज की कविता है एक मुलाक़ात। ये कविता लिखी है अमृता प्रीतम जी ने। अमृता का जन्म 31 अगस्त 1929 में गुजरांवाला में हुआ। अब ये जगह पाकिस्तान में है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कविता। मैं चुप, शांत और अडोल खड़ी थी। सिर्फ पास बहते समुद्र में तूफान था। फिर समुद्र को खुदा जाने क्या ख्याल आया, उसने तूफान की एक पोटली सी बांधी, मेरे हाथों में थमाई और हंसकर कुछ दूर हो गया। हैरान थी, पर उसका चमत्कार ले लिया। पता था कि इस प्रकार की घटना कभी सदियों में होती है। लाखों ख्याल आए, माथे में झिलमिलाए, पर खड़ा रह गया कि उसको उठाकर अब अपने शहर में कैसे जाऊंगी। मेरे शहर की हर गली संकरी, मेरे शहर की हर छत नीची, मेरे शहर की हर दीवार चुगली। सोचा कि अगर तू कहीं मिले तो समुद्र की तरह इसे छाती पर रखकर हम दो किनारों की तरह हंस सकते थे और नीची छतों और संकरी गलियों के शहर में बस सकते थे। पर सारी दोपहर तुझे ढूंढते बीती और अपनी आग का मैंने आप ही घूंट पिया। मैं अकेला किनारा किनारों को गिरा दिया और जब दिन ढलने को था समुद्र का तूफान समुद्र को लौटा दिया। अब रात घिरने लगी तो तू मिला है। तू भी उदास, चुप, शांत और अडोल। मैं भी उदास, चुप, शांत और अडोल। सिर्फ दूर बहते समुद्र में तूफान है। आप ये कविता कविता कोश पर जाकर पढ़ सकते हैं। आपको लगता है कि अगर ऐसी और कविता पढ़ी जानी चाहिए तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और ऐसी ही और कविताएं सुनने के लिए देखते रहिए दी Lallantop. शुक्रिया।